आप लोग किसान भाई अब यह बाली बहेंस देख रहे हैं जो रानी पोखर पसु मंडी में असेल के लिए उपलाव दुए तो आप लोग को बारी किसे बाली बहेंस को दिखिला करके और इनका ओनर से बाली बहेंस का डिटेल दूगा किसान भाई हो जो कि आप लोग देख स क्ते गया जो कि बहुता बाएं ऊस्साद में और बहुत तरह के कुमेंट करते हैं तो उसे हमें कोई परवान नहीं होगा है जानवायों जो कि उचित कमेंट रहेगा उसी का रिपलाई दिया जाएगा अन्या था बकबास वाली कमेंट रहेगी तो उसका आप लोग को रिपलाई नहीं दिया जाएगा किसानवायों जो कि बहुत सारे भाई इनका आउनर से आप लोगों को यह बहुंज का डिपेल देती फिसान भाइो दात में कितना है और दात में कितना है दात में मिले हुए और बत्चा क्या है और अगपता के और दूर कितना कर रहे है और रेक्ट 75,000 डिमांड करें जो कि ए भैंस की आज की मिला मंदी में डिमांड की बात की जाए तो 75,000 डिमांड किया गया है किसान भाईो तो मैं कोसिस करूँगा आप लोग को अगली भैंस को लेकर चलने का जो कि 75,000 बताया गया है दाम तो फिक्स नहीं है जब खरीद करने के मकसद से आएगा तो भैंस का है वह रेट कम करके और सेल कर दिया जाता है किसान भाईो मैं कोसिस करूँगा आप लोग को अगली भैंस की ओर लेकर चलने का किसान भाईो आप लोग के भैंस को पारीकी से दिखलाने का परियास करूँगा और इनका ओनर से पूछ करके वाली भैंस का भी आप लोग को डिटेल देने का परियास करूँगा किसान भाईो जो कि आप लोग देख सेकंतों किस परकार की उड़र ली हुई है कि आप चृट अडर की भाईस की सानवा जो की ऑडर विया ताइट अडर की है तो काफ ही असना के साथ इस परकार की भैंसे वह खरित किया जा सकता है जो कि काफे छोटी सिकर्ट का ठीली हुए भैस है किसान की रखने वाली भैस है किसान भाई हो जो कि यह दोना स्वा में असानी के साथ पंच्छे लिटर दूद कर देना चाहिए किसान भाई हो पंच्छे लिटर जो आप लोग देख सकते हो किस परकार की है किसान भाई हो तो आप लोग देख सकते हो आप बारी किसे किस परकारी के भैस हैं तो चलिए इनका ओनर से आप लोग को यह वाले भैस का डिटेल लेने का परियास करूंगा इस तरह से भी भैस को देख सकतो किस परकार की है दात में कितना है न चाहिए बच्चा क्या है परिया बच्चे के साथ में किसे और कपकी ब्याए भूई है पंद्रा दिन की और दूध इतना कर रहे हैं और रैट कितना ओछ इन फेशक्ष्क्षी दिमान की बात कि तो आज की मेला मन्डी में बना किया है लेकिन वह में खूल कर दिया जाएगा कि सानवाय। तो मैं कोस्ज़ कर 심आ निद्धिक रहें Counselent War UK अगली भैंसक्षे ओर लेकर चलने का कि सानवाय। बाली भैस देख रहे हैं किसान भाईयों जो आज रानी पोकर पॉसु मंदी बैसाली बिहार में सेल के लिए उपलब्द होई है तो आप लोगों इनका ओनर से पूछ करके वाली भैस का डिटेल लूँगा इसे पहले भैस को आप लोग देख सकते हो किस परकार की है किसान भा आप लुड़ी बालेक पॉसु पारी में आप लोगों जो दख सकते हों किस परकार की है आप लोग देख सेकते हो इस तरफ से भी है भैस को किसान भीओ तो चलिए इनका ऑनर से वाली भैस का डिटेल देने का परियास करूंगा दात में कितना है दात में मिली हुई है और बच्चा क्या है पारा बच्चा और कब की ब्याई हुई है चो दिन की और दूद कितना कर रही है तो आज की मिला मंडी में एक लाग साथ हजा दिमान किया गया है लेकिन में अप्छाट्र के बीच में उपलब्द हो पाना चाहिए किसान भी तो मैं कोशिष करूंगा आप लोग को अगली भैस को लेकर चलने का एक बार और को करूंगा आप लोग को करीब से अप्छा अर और बच्चे को भी आप लोग देख यहाँ और मुरे हुई है और वह टूटी हुई सींग की है भैस किसान भई हुई हो मैं कोशिष करूंगा अपो लोग को अगली भैस के बार चलने का किसान भई हो आप लोग किसान भाई एक तीनों बार देख रहे हैं जो आज पोखर पौशू मंडी बैसाली भिहार में सेल के लिए उपलब्द होई है तो आप लोगों बारी किसे इतेनों बहांस का डिटेल इनका ऑनर से पूछ कर बतलाने का परियास करेंगा इससे पहले आप लोग भैंस उसको देख सकते हो जो कि किस परकार के तो आप लोगों को बा आप लोगों को भैंस का डिटेल देने का परियास को जो कि आप लोग यह वाली भैंस देख रहे हैं किस परकार के लिए हुए थोड़ा भैंस को टाहला देजिए तो फोल के वाली को आप हामार तै के का का लिए का तकаль को नियुक Kindled को किसान्बाइय जो आप लोग देख सकते हो जो चाफी बड़ी से हाइट ली हुए है वहांस है किसान भाइओ तो आप देख सेकते हो बारी की से आप लोग को तीनों भाइज का डिटेल दोंगा उडर से पूछ करके चल ढ़ल भी अप लोग इधर देख सेकते हो किस परकार की ऑरडर ली हुई है तो आप लोगों इनका ऊनर से वाली भहास का डीटियल देने का परियास करूंगा किसांग भाई और कितना है यहां सब्सक्राइब और रेट कितना मांग रहे हैं एक लाख पच्पन हजार डिमांद किया है किसान लेकिन मेला मंडी में रेट है वह गलत बताया जाता है यह लेकिन अपने अनुषार लेगा यह वीडियो में आप प्रयास कर रहा हूं कि आप लोग है वाली और बनाई हूई है तो आप लोग किसान भाई अब यह बाली भी भैस देखेंगे कुछ ही समय में बाहर निकल जाएगी तो आप लोग और देख सेकते हो किस परकार के लिए हुए है किसान भाई हो तो आप लोग देख सकते हो कि काफी मस्ट अडर ली हुए है और रिंग सिंग किये भैसे की संभू जो आप लोग देख सकते हो किस परकार की अडर ली हुए है काफी असानी के साथ इस परकार की भैसे वह मिला मंदी से खरीद कर लिया जा सकता है किसान भाई हुए तो चलिए इनका ओनर से यह वाली भी भैस का डिपेल देने का प्रियास करूंगा दात में कितना है चार दिन की और कीमत कितना रखे हुए है रेट एक लाख भी लिए जो कि हाक लाए तो कुछ कम रेट कर दिया जाए गें ये शिटा कम नहींगे एक पांच में खरीद करके और शेल कर दिया जाएगा किस्थान भिए जो आप लोग देख सकते हो जो कि एक लाग पांचा में खरीद कर सकते हो और आगे अपना लेख जाकर यहां ले जाएगा बैपारी भाई लोग तो महाँ पर काफी असानी के साथ भैंस है इस सेल कर दिया जाएगा किसान भाई हो तो मैं कोशिस करूंगा आप लोग को अगली भैंस को लेकर चलने का किसान आप लोग किसान भाई यह दोनों भैंस देख रहे हैं जो रानी पोकर पसु मंदी बैसाली बिहार में असेल के लिए उपलब दूई है तो आप लोग को दोनों भैंस को अच्छी तरह से दिखलाने का परियास करूंगा और इनका ओनर से यह दोनों भैंस का भी डिटेल दे जो कि बारस भी स्टार्ट हो गई है किसान भाई वह आप लोग दोनों भैंस का फेस भी के लिए देख रहे होंगे किस परकार के लिए हुई है किस परकार की है दोनों भैंस का लिटेल इनका ओनर से पूछ करके देने के लिए किस हैं तो चलिए इनका ओनर से दोनों भैंस का बात्चित कर रहा है दात में कितना है भैंस दात में दोनों मिली हुई है और बच्चा क्या है पारा बच्चा दोनों के साथ में है और दूद कितना कर रहे हैं दोनों जो कि दोनों भैंस आप लोग देख सकते हो अगली बहेंस को लेकर चलने का किसान वह जो कि आप लोग गर्डर भी देख सकते हो आप लोग pave की से वाली बहेंस को दिखलाने का परियास करण और इनका उनर से वाली पहेंस का इस पी बहैस का भी आपको डिटेल देने का परियास करणा जो कि मिला में बहुत ही अधिक गरहा कोने के करन 촤 भी बहा भी आपको को देखने क Nearly hai जो कि भैंस का सीजन है तो आप लोग को पहले बैक से अडर दिखलाने के लिए आप लोग को इस तरफ से भी एवहांस को देखने को मिलेगा कि सानु है यह लोग करीब से दिखलाने का पर्यास कर रहा हूं कि सानु है तो चलिए इनका और से आप लोग को यह वाली भी भैंस का डिटेल देने का पर्यास करूंगा पूछ करके कि सानु हो दात में कितना है वाली भैंस दात में मेले हुई है और बच्चा क्या है पारी बच्चा है और कब की ब्याई हुई है तीन दिन की और दूद कितना कर रही है कितना चाओदा लिटर और रेट कितना मांग रहे हैं और आज की मेला मंदी में एक लाख दौशाद दिमांद किया गया है लेकिन किसान भायों आप लोग को एही कहना चाहता हुं कि आए भैंस को खळीड करें तो अपने जरिया के अनुसार खिए जो कि मेला मंडी में और मिल्क अधिक बताया जाता है तो आप लोग अनभाव है तभी आदमी के साथ ही आप लोग के साथ तो में पोज़िस करूंगा आप लोग को अगली भैस को लेकर चलने का किसान भाई और देख सकते हो किस परकाट के लिए है अप लोग किसान भाई अब यह जानियोग को दीख लाने के साथ है तो आप लोग को कि आदने का परियास परियास करूंगा और इनका और से यह और सले जंदीक इना अपस्तुक्राहे लेंग तो मैं कोशिश करूंगा आप लोग को व्यख से बी ऐवदाने के लिए कि शांड़ बाया है तो आप लोग इस तरफ से भी ऐवदाइस को देख शेकटे हो जो कियी ऐवदाइस के अप लोग को चालधाल भी दिखलबाने का z करूंगा इनका ओनर से कह करके जो कि आप लोग बैक से और ओडर भी देख सकतों किस परकार के लिए होई है थोड़ तहला देजिए अब कुछी देर में आप लोगों को यह वहाली भैस का डिटेल देने का इनका ओनर से किसान भायों जो आप लोग देख सकतों कि काफी बड़ी सी हाइट ली हुए है किसान भायों असानी के साथ मेरे अंजासे एक आरल लीटर के करीड में असानी से दूद कर देना चाहिए असानी सिक्समें को चलिए इनका ओनर से वाली भैस का डिटेल देने का परियास करोंगा कितना है डात्व में मिली हो यह और बच्चा क्या है तक कि न दीक है कितना करेंगि बच्चा करने के बाद कर देगी और एक बातक पंटा क्या लेकिन उच्छ पताएे कितना तक के होगा बदक कि जा तो एक लाग पांच्छा निस जो किए गाई है अभी प्रेग्नेंट ही है और 5-7 दिन में भैस है और जो बच्चा कर देगी किसान भाइयो तो मैं कोशिस करूंगा आप लोग को अगली भैस को लेकर चल लेगा किसान भाइयो